तो मुझे आप लोग को बताने है कि भई हमें loop or conditions प्रोग्राम में कैसे लगाने होते हैं तो loop or conditions विसिकली आप ऐसा बोल सकते हो कि ये एक construct की demographic में आते हैं construct क्यों बोलते हैं योठे? क्योंकि ये प्रोग्राम में किसी भी logic को construct करने के लिए logic को built up करने के लिए जरूरी होते हैं तो इसलिए इसको हम construct बोलते हैं अभी जो construct होते हैं ये दो होते हैं एक होता है looping construct और एक होता है conditional construct तो तो कि programming में ऐसे कई बरी हमें जुरत पढ़ती है प्रोग्रामिंग में हमें कई बरी ऐसे जुरत पढ़ती है कि रिपीट कराना है ठीक है तो उसके लिए हम लूप का यूज करते हैं लेकिन अगर हमें कुछ तो उस के लिए हम conditional construct को यूज करते हैं, अब यह जो लूप होते हैं, इसमें और condition होते हैं, क्या difference होता है, तो loop जो होता है basically, आप ऐसा हो सकते हो, repetition के लिए होता है, ठीक है, repetition के लिए होता है, और repetition, और जो हमारे conditional होते हैं, इस तो नाम से पता चल ला है कि लूप का मतलब repetition और condition का मतलब condition है ना ठीक है अब लूप कितने टाइप के होते हैं लूप होते हैं आपके दो टाइप के तीन टाइप बोलो आप एक फॉर लूप होता है एक होता है वाइल और एक होता है हमारा डू वाइल तो ये तीन तरह के हमारे पास लूपिंग कंस्ट्रक्ट अपलेवल है और अगला होता है आपका कंडिशन्स तो कंडिशन्स कौन कौन से होते हैं बही कंडिशन के अंदर आपका आजाता है इफ एल्स आजाता है तो रभी बताओ आप कि हम कब लूप किसलिए हम यूज करते हैं रिपिटीशन के लिए तो रिपिटीशन के लिए कब हम थार लूप यूज करते हैं कब हम वाइल लूप यूज करते हैं इफ एल्स स्विच्ट केस सी एसी यह हो गया कंडिशन ठीक है नेक्स्ट्रडी फेल्स प्रकास जाल सकते हैं आप प्रकास बिंदू जैसे जैसे मुझे तक ट्रेंट कराना है एक की बार में फोर लूप लागा तो कि में मतलब की उसमें कंडिशन पहले चैक होगी और बाद में का लूप की बोडी एक्षिक्यूट in New York City yani để कि בכ moms cum हमारे पास कोई भी काम अगर हमें करना है लूप का काम होता है iteration, repetition, अब अगर repetition finite number के लिए है, ऐसे number के लिए है जो हमें पता है कितने बार तक हमें repetition करना है, तो उस case में हम यूज करते हैं for loop, और जब हमें नहीं पता हो कि हमें repetition कितने बार करना है, कब तक करना है, in finite condition हो, तो while लो, example के तोर पर जैसे अभी रवी ने बताया, एक मुझे table print करना है, 2 से लेके 10 तक हमें table print करना है, है न, अब कोई भी table हम जाते हैं, तो generally हम 10 तक जाते हैं, जैसे 2 का, 2, 1, 2, 2, 2, 4 से लेके हम 10 तक जाते हैं, generally, तो अब हमें 10 तक अगर जाना है, तो उस case में हम क्या यूज करें क्योंकि मुझे पता है कि हमें कहां तक जाना है, कहां तक हमें इस काम को repeat करना है, तो repetition वाले काम का, अगर हमें end पता हो, यान कि condition हमारा finite हो, तो उस case में हम जाएंगे कहां पे, for loop पे, और जब हमारे पास condition पता ही नहीं हो, कितना बड़ा हो, कितना बड़ा होगा, या कितन नहीं होगा, यान कि जब long calculation के तरफ हम move करते हैं, तो वहां हम यूज करते हैं क्या, while loop, region क्यों, क्योंकि जो while loop होती है, इस में क्या है कि, जैसे मालो कि आपने while loop के इंदर true डाल दिया, तो वो infinite हो जाएगी, अब आपने infinite loop डाल के, और read method चला दिया, जो file से data read करके अब आप लूप को break नहीं करोगे, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, कि मत्दब एक while loop लगा के, अब प्रोग्राम में जितना condition चाहो, कि उस condition के इस आप से आप अपने data एक ही करके ला सकते हो, अब मालो मैं कोई file read कर रहा था, उस file में एक data है, दो data है, दस data है, यह एक ल file loop यूज करी, अगर आपको पता है, condition यही से, one से लेके hundred तक जाना है, two से लेके यहां तक जाना है, तो उस case में, हम for loop का यूज करते हैं, तो यह difference होता है, for और while का, for is used for finite condition, and while is used for infinite condition, ठीक है, तो चलिए ज़रा इसका हम syntax देख ले पे, और इस पे थोड़ा काम कर लेते हैं, then उसके बाद आपको do while के बारे में बताते हैं, तो, for loop, एक class बनाएंगे, class का नाम ले लेते हैं, l o p, loop 1, और यहां से बना दिया, main, तो तक यह for loop का syntax होता है, for, यह keyword होता है, for, और सबसे पहले हमें देना होता है, initialization, कि कहां से हमें जाना है, तो माल लो कि मुझे 0 से जाना है, कहां तक जाना है, माल लो मुझे 100 तक जाना है, यानि कि इसका यूज हम तब करते हैं, जब हमार पास condition पता हो, कहां तक जाना है, यह कहां तक जाना है, यह termination point है, समझे आप, 1 से, लेके 100 तक के natural number हमें print कराने है, तो इस तरह से हम for loop के अंदर यूज कर सकते हैं, यह for loop का syntax है, हम कर रहे हैं, जब condition हमारा finite हो, जैसे, हम petrol pump पे गए, हमने कहां कि यह जरा 100 का तेल दे दो, 100 का तेल दे दो भई, वो क्या कहता है, जीरो चेक कर लो, और जीरो से करके और 100 रुपया उसे ने end point बता दिया, अपने आप आपके गाड़ी में petrol जैसे यह आ जाएगा, वहां पर रुख जाएगा वह, इसका बंदर उसके अंदर प्रोग्रामिंग होई है, वहां पर भी क्या चल ला है, लूपिंग चल रहा है, तो जीरो चेक कर लो, तो इसका बंदर हम जीरो से चलेंगे, अब प्रोग्रामिंग में है न, कि आप ऐसे direct कोई variable जो यूज खरते हो, वैलिट नहीं है, तो इसलिए आप लिखो int, डीजर टाइप का variable बनाईए, कोई एक variable में इस value को समाल के रख लीजे, कि यहां से हमें चलना है, तो यह syntax होता है, कि पहले हमें declaration करना चाहिए, किसी variable का, जिससे यह पता चल जाए कि उसको कहां से जाना है, कंडिशन दे दीजे, यह termination दे दीजे, कि i is less than या greater than 100 तक जाना है, अब यह जाए कि कैसे, इसके लिए increment या decrement भी करना हमारे ज़रूरी है, तो अपने लिख दिया यहां पे i plus plus, तो i की 0 से start करना है, एक 100 तक लेके जाना है, लेस दन 100 तक जाना है, और एक करके increment करते रहन है, तो यह हमारा for loop का syntax होता है, opening and closing कर लिजे, तो यह आपको syntax बस पता होना चाहिए, system.out.println, sy, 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 so, and i, अब देखे, application को run करते हैं, आप देख सकते हैं, आप फे 1 से लेके कहां तक गया यह पूरा, 99th, तो यह है आपका for loop, sorry, बताइए, कोई confusion, है जी, कोई confusion, नहीं साथ, नो सथ, तो for loop यह होता है, पता है, यह loop उप का भी knowledge होना बहुत जरूरी चीज है, यह, देखने में आसान लगता है, कि यह बड़ा आसान है, लेकिन जब इस पर काम करने बैठते हो, जब इसका यूज करके, कोई important task अचीब करते हो, तो फिर यह दिमाग गायब होने लगता है, इसलिए सही से पता होना चाहिए, इन सब के बारे में, आप कोई जरूरी ने, 0 से ही चलना है, ठीक है, अब इसको आप, वोल स्टेस्ट कर सकतो है कहीं से भी स्टाट कर सकतो है केने मुझ लिए अब ज्यसे में टेबल प्रिंट करना है तू से लेकर 10 तक है ना और टेबल किसका प्रिंट करना है मैं यूजर से इन्प्र ले सकता हूं तो अमने हाप e scanner चला दिया scanner called a booster coes to new scanner रिसक्न देशाड मेल इस्यूम.因 यह नहीन पे स्यूम. अद्ट अन्रड नक्रड़्ठ इंटर इंटर आफर इंटर नुमब इंटर नुमब उर मूर फर बल फर देवन टेबल जिसका प्रिंट करना है वो नमबर एंटर करिए जो भी नमबर एंटर कराओगे उसको हम एक्स वेरियबल में रीट कर लेंगे s.nextint method के थ्रू nextint s लिखना होगा यह आ गया हो है इस डॉट next में आ गया अब इस एक्स को क्या करो आई से मुल्टिप्लाइ कर दो तो इससे क्या हो जाएगा आपका उस पर्टिकुलर नमबर का जो टेबल है वह आएगा जिसका आप नंबर यहां देगा जो मैंने देदिया 3 तो 3 का टेबल यहां पर आ गया 3 बंज़र 3 3 1 जैसे 1 से स्टार्ट होना चाहिए ना 2 से अमने स्टार्ट कर दिया कि फिर से चला दीजे अब यहां से अप्लिकेशन को रण करिए तो आप देख सकते हैं अच्छा लास्ट तक नहीं जा रहा है क्योंकि मैंने लेस दन इक्वल टू नहीं चलाया है तो थी तर्टी भी जाया गई है त्री देदो फोर देदो फाइब देदो जिसका भी देदो कि टेपल यहां से आ जाएगा देखो फोर वंजा फोर टूजए एट फोर त्री जा ट्वल्व सिक्स्टीं से लेके 40 तक यहां पर आ गया तो देखिए इस तरह से प्रोग्राम आ बना सकते हैं इस तरह से काम कर सकते हो निद्व कहने का यह है बताए है को एक क्वेरी कोई क्वेरी है अच्छा मुझे एक इनर लूप नहीं होता है इनर लूप नहीं हाँ बिल्कु सही कह रहे हो फौर के अंदर फौर यूज़ करोगे तो वह हमारा इनर लूप हो जाएगा लिकिन मुझे एक बात बताओ कि अगर मैं यहां पर यह चाहता हूं कि फोर इंटु कि फोर इंटु टू ऐसे करके चले तो कैसे चल सकता है तरीका है तो फोर इंट वन इस उकल टू फोर इंटो ऐसे करके समझ रहा हूं जैसे टेबल हम लिखते हैं कि कोई किया है नेचे निशार के हैं कोई बड़ी चीज थोड़ी नहीं कैसे हो पाएगा यहां क्या करें बताओ जो यूजर से इंपुट आ रहा है वो प्रेंट कर दो जो लूप चर रहा है आए उसको प्रेंट कर दो और जो आए इंट वन इपल टू में इसको प्रेंट कर दो सबसे पहले हमें एकस चाहिए आना इसके बाद इंटू चाहिए हमें तो हमने यहां पर इंटू लगा दिया ठीक है फिर हमने यहाँ प्लस लगा दिया और फिर हमें क्या चाहिए आई चाहिए फिर हमने प्लस लगा दिया फिर एकुल टू लगा दिया मिदो डatta प्लाष्ट प्लस लगा दिया इस तरह से बब गोंु नहीं है अब आप ज़रा देखिए यह देखिए 6 6 बंज़ 6, 6 2 जा 12, 6 3 जा 18, 6 4 जा 24 ठीक है, सही चल दा ना, ऐसा कर सकते है बोले भाई बढ़ियां आए इस इसबूंट के, निया विश्क से क्वारिप्स होता है है ऑघी कि कोई बतायागा वार लूप क्या सिंटैक्स होता है अब पहले इनिश्श ञाईजिसन, उसके बाद में कंडिशन चिक करेगा, उसके बाद में इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट बिलकु सही बात है initialization, condition, increment and decrement तो condition बोलो या आप ऐसाव termination भी बोल सकते हो कोई दिकत वाली बात नई है condition भी बोल सकते हो कोई termination भी बोल सकते हो ठीक है तो चलो, आप बात कर देते हैं जैसे रवी ने बात करा कि nexted भी होता है कुछ तो next loop के बारे में भी बात कर लेते हैं तो अब हमने LWP loop second second category की बात कर लेते हैं यह loop के loop की second category होती है अब यह एक for loop हमने यहां लगा दिया है ना for अब for हम कहां से जाएंगे say हमने यहां पे ले लिया int i equal to 1 से ले लिया 1 से हमें जाना है कहां तक जाना है i is less than i is less than हमें जाना है say हमें 5 तक लेके जाना है 5 ले लिया and then semicolon i plus plus ले लिया यह हमने एक for loop चलाया अब यह simple for loop है जो 5 time तक चलेगा लेकिन मैंने क्या किया इसी loop को copy करके दुबारा इसी के अंदर paste कर दिया loop के अंदर loop और इसके variable का ना बस बदल दिया i के जगहें पर j कर दिया तो यह चीज़ बन गया आपका nexted for loop समझे तो लूप के अंदर जो loop होता है that is nexted और nexted for loop की condition होती है यह अगर nexted for loop आपने बना रखा है और आप इसको चलाईए यहां पे और से आप i और j दोनों को print करिए तो क्या print होगा कैसे चलेगा कहानी पता है इसके बारे में आप लोग को पुश्य है एक column चलता है एक row चलता है column row को होगे तो हो सकता हो लोगों को समझ ना आए हम ऐसा बोल सकते हैं देखे simply जब for loop के अंदर loop आप चलाते हो तो इस i के एक value के लिए जैसे i क्या है i अभी 1 है तो फिर i 2 होगा फिर i 3 होगा फिर i 4 होगा इस तरह से i 5 time तक चलेगा है ना तो i की एक value के लिए यह equal to कर दूँ ना यहां पे equal to कर दूँगा तो यह 5 तक चलेगा है तो i की एक value के लिए j जितने बार लिखा गया है उतने बार चलेगा j जितने बार लिखा गया है उतने बार चलेगा तो i के i के 1 के लिए j पूरा 5 बार चलेगा फिर i के 2 के लिए j पूरा 5 बार चलेगा i के 3 के लिए यह पूरा पांच बढ़ चलेगा इस तरह से तो इस तरह से आउटपुत आएगा जेख सकते वाँ कि आएके one के लिए जैए one था, आएके one के लिए two था, three था, four था, five था, तो one के लिए पांच बढ़ चला है कि समझने आ रहा है या नहीं आ रहा है आ रहा है न? यह सर तो i की एक value के लिए जितने बार लिखा गया होता है वो तने बार चलता है ठीक है? तो यह होता है inner loop की कहानी अब inner loop में क्या है? आप loop को यूज करके patterns बना सकते हो जैसे अभी मुझे ऐसा कोई pattern बनाना है जिसमें इसी तरह का कुछ condition देना है कि या i उतने बार चल जाए जितने बार है उसके equivalent चल जाए और जहां पर आपने star print करा है उसके जगें पर कुछ और print हो जाए है न? तो कर सकते हो आप ऐसा अब जैसे for example मैंने i equal to 1 से लेके i is less than equal to 5 i plus plus चला है और j is equal to 1 j is less than equal to यहां 5 न करके अगर मैं यहां 5 के जगे पर i दे दूँ क्या दे दूँ? i ठीक है और यहां पर जो हमने print कराया है इस चीज को print न कराके यहां पर double code में मैं print करा दूँ star ठीक है तो आप देखे एक pattern बन क्या जाएगा और pattern क्या होगा देखेगा जड़ा यह pattern हो जाएगा एक मिनट print ln है न print ln के जगे पर यहां पर लिख दो print ठीक है और इस loop से बाहर यह loop है यह loop है यहां पर system.order print ln में एक print ln और लगा दो तो यह देखो आप क्या आया अइसा क्यों भाई पर ओफो फ़ौर लोग के अंदर चाहिए water for look पर फ़ौर लोग के अंदर पाफोर लोग के अंदर यह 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 उफटर लोग के अंदर यह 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 बाहर में जाएगा ये लूप के अंदर डाल देखे ये देखी ये बैटन आ गया कि पहले बार इस्टार आ गया फिर डबल इस्टार फिर ट्रिबल इस्टार फिर फूर इस्टार इस तरह से तो क्या किया बस आपने आई के वन से लूप चलाया जे को आई के बाराबर चला दिया, बस बात खतम, और उधर एक लाइन पर रेक कर दिया है, नहीं सुन जा रहे है, बोली भई, आ रहा है, आ रहा है, तो अगर मैं, अगर मैं आपको, कुछ ही से इसाइमेंट दो तो बनाओगे, ठीक है, बहुत ही आसान से इसाइमेंट देता हूं इसी में, अब आपको इसी का उल्टा करना है, बस, इसी जैसे यहां पर वन है, फिर टू है, फिर त्री है, फिर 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 फाइव है, अब आपको उल्टा करना है, कि पहले यहां से टाइए यहां लगा दीजिए यहां पे सबसे उपर फाइब होगा यह सर बनाएं यह बनाना है आपको बना लीजेगा यह टास्क है आपके लिए ठीक है यह यह आपके लिए काम है आप करिए तो मैं बनाओ और आप बना लोगे तो अच्छी बात है तो इस तरह आपके बनाने की कोसिस करिए प्लीज यह सब कोश्चन इंटर्वू पूछा आता है और यह पैटन नहीं और भी कटिन कटिन पैटन्स आते हैं एक तो एक इसकी अलामा भी बनता है निचे डमरू वाला बनता है है बिल्कुल बनता है इस पैटन्स बहुत सारे हैं ठीक है ऐसे भी तो पैटन्स बन सकता है जी सर यह भी यह भी बनाना है तो यह सब जनरल नालेज के लिए और कुछ नहीं है चलिए और यह आपके लॉजिकल मेंटल एबिलिटी को बढ़ाने के लिए ताकि यह आप थोड़ा सा मेंटली प्रिपेर हो जाओ और आप कोडिंग वोडिंग थोड़ा अच्छे से करने लगो और क्या क्लिए रहे हैं तो आप फॉर लूप का यूज करके आगे अच्छा लूप फॉर लूप में भी आप कुछ स्टेट्मेंट अलग से यूज कर सकते हो जैसे मालो कि आप किसी कंडिशन के हिसाब से प्रोग्राम में कहीं पर कुछ ब्रेक कराना चाहते हो तो कंडिशन लगा क कि आप उसको ब्रेक भी करा सकते हो अब जैसे फॉर लूप में आ गए आपने कह दिया कि जैसे आई की वैलू इतना हो जाए तो लूप ब्रेक हो जाए तो इस तरह से हम कंडिशन के हिसाब से कि दिविची इसको ब्रेक करा सकते हैं तो जैसे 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 ये की वैलू टू वहीं से लूप ब्रेक हो गया तो यह भी चीज होती है आपके लूप से रेटर जब आप की बात करते हो तो अज़िक है जी चली अच्छी बात है आप ने जान लिया अब आगे चरा आ आप पढ़े होंगे लेकिन अगर नहीं भी पढ़े हैं तो आप यहां पर उसको इंपलेमेंट करने की जरूर को सिस्क्राइब और यह नहीं कि एक कान से सुनना अगले कान से निकाल देना है नहीं नहीं अगर ऐसा करोगे तो फिर दिक्कत यह होगी मैं आपको बतातो रहा हूं आप अच्छे अच्छे इंट्रिवी में जाओगे ऐसे लोजिकल कोश्चेंस आपसे बहुत पूछा जाएगा बहुत इंप पूर लोग के अंदर अगर मालो कि आपने इंफाइनाइट तक जाना है तो फॉर के अंदर भी आप क्या कर सकते हो सेमी कॉलन लगा सकते हो तो अगर फॉर के अंदर सेमी कॉलन लगा देंगे और यहां पे कुछ भी लिख देंगे तो इंफाइनाइट कंडिशन आपका बन बताइए.